जो ये चतुर्मास, इसमें ये जो कार्तिक का महीना है ये सबसे श्रेष्ठ माना गया है। भगवान Bhagvad Gita में कहते हैं मासानाम मार्ग शीर्षोस्मि, लेकिन भगवान स्वयं तो मार्गशीर्ष है, लेकिन उससे भी ज्यादा भगवान को राधारानी का महीना पसंद है और वो है कार्तिक का महीना। तो इस महीने को दामोदर महीना भी कहा जाता है। और हर एक महीने के अधिष्ठाता देव होते हैं। तो बारह जो अधिष्ठाता देव हैं उसमें से इस महीने के अधिष्ठाता देव हैं भगवान दामोदर। ये जो भगवान दामोदर रूप है ये चतुर्भुज रूप में भी एक वैकुंठ है जहां पर भगवान दामोदर की उपासना होती है। तो दाम दर धन उदर, उदर का मतलब पेट, दाम का मतलब रस्सी। तो रस्सी जिसके पेट में बंधी और ये वाली लीला जब हुई तो इसीलिए इसको दामोदर महीना कहा जाता है। तो दामोदर लीला के बारे में विशेष चर्चा हम कभी करेंगे, किस प्रकार से भगवान को यशोदा मैया बांधना चाहती थी। या शॉर्ट में कोई ऐसा है जिसको नहीं पता दामोदर लीला? आप एक मिनट में सबके हाथ नीचे कर रहा हूं। कोई ऐसा है जिसको दामोदर लीला नहीं पता? हैंड रेज करके आप बता सकते हैं या फिर अनम्यूट करके बता सकते हैं कि हमें नहीं पता। अच्छा, मनीष प्रभु, <laughs> ठीक है। चलो मैं शॉर्ट में बताता हूँ, लीला को सुनने का भी बहुत महत्व है, तो इसलिए होता यह है, कहानी शुरू होती है भगवान के जो दादाजी हैं पर्जन्य, पर्जन्य के पुत्र थे नंद, सुनंद, उपनंद इत्यादि। तो पर्जन्य देखते हैं कि दो पेड़ हैं, बहुत सुंदर पेड़ हैं, उनके जहां पर उनकी जमीन है उस एरिया में ही। तो वो दूर होते हैं वो पेड़, उनको ले आ करके पर्जन्य अपने आंगन में लगा लेते हैं। उसी आंगन में जहां पर आगे चलकर नंद बाबा रहते हैं, और वो दो पेड़ उसी आंगन में लग जाते हैं। वो दो पेड़ कौन होते हैं? एक समय की बात, नारद मुनि स्वर्ग से जा रहे थे और मंदाकिनी नदी में जो स्वर्ग की जो गंगा है वहां पर स्नान करते हुए, या नहीं एक सरोवर में स्नान करते हुए, नलकुंवर और मणिग्रीव नाम के दो देवता हैं जो कि कुबेर के पुत्र हैं, तो वो दोनों वहां पर स्नान कर रहे थे। लेकिन जब नारद मुनि आए तो उन लोगों ने अपने शरीर को नहीं ढका।
तो नारद मुनि ने उनको श्राप दिया कि जाओ तुम पेड़ बन जाओ। और फिर उन्होंने जब आग्रह किया तो नारद मुनि ने कहा कि ठीक है, तुम पेड़ बनोगे लेकिन भगवान के घर के आंगन में बनोगे और भगवान कृष्ण तुम्हारा उद्धार करेंगे। तो जब भगवान कृष्ण का प्राकट्य हुआ तब तक ये दोनों पेड़ का बहुत सारा पूजा उपासना चल शुरू हो गया था, क्योंकि ये शक्तिशाली पेड़ थे, देवताओं के पुत्र थे। तो किसी की भी कोई अर्जी होती थी वो बोलता था और वो पास हो जाती थी, क्योंकि कुबेर के पास इसको लेके जाते थे और कुबेर फिर इनके अपने मैसेंजर्स को भेजते रहते थे। तो ये दो पेड़ों की पूजा उपासना होती थी वहां पर। एक दिन ऐसा हुआ कि भगवान सुबह उठे, दिवाली का दिन था, यशोदा मैया जल्दी उठ करके चली गई थी। भगवान सुबह उठे, उन्होंने देखा भूख लगी भगवान को। भगवान ने देखा कि यशोदा मैया नहीं है, तो वो गए और यशोदा मैया दही बिलो रही थी। उन्होंने बोला कि भूख लगी है। यशोदा मैया ने उनको गोद में लिया और उनको दूध पिलाने लगी। फिर इसी बीच ऐसा हुआ कि जिस वो दूध को पिला रही थी और यशोदा मैया ने कुछ पद्मगंधा, जो कमल के फूल के समान, जो ऐसा महक वाले दूध देने वाली जो गाय हैं, उन गायों का दूध निकाल के उन्होंने उबालने के लिए रखा था। तो ये जो दूध था ये बहुत स्पेशल था। जो लाखों गायों में से 108 प्रमुख जो पद्मगंधा गाय हैं उनका दूध किसी 8 गायों को पिलाया जाता है। फिर उस 8 गायों का दूध किसी एक गाय को पिलाया जाता है और उससे जो दूध फिर बाद में और दूध निकलता है वो दूध को पद्मगंधा गायों का जो निसृत दूध वो कहा जाता है। तो ये बहुत ही स्पेशल दूध था जो कि उबल रहा था। तो यशोदा मैया ने सोचा कि ये उबलने वाला है, इसको पहले नीचे उतार दें, फिर आए दूध कृष्ण को पिलाएंगे। लेकिन भगवान को जब उतारा यशोदा मैया ने तो भगवान को बहुत इंसल्ट फील हुआ। भगवान ने कहा कि मैं भगवान नाराज हो गए और एक पास में एक पत्थर का टुकड़ा छिटका टाइप का पड़ा हुआ था, उसको उस दही के बर्तन पे मार दिया नीचे। यशोदा मैया वहां पर आई और उन्होंने देखा कि सारा यहाँ पर फैला हुआ है। कृष्ण ऐसा फैला हुआ देख करके वहां से भागे, क्योंकि इतना बड़ा कांड अभी तक जीवन में कभी किया नहीं था। तो आज पहली बार इन्होंने देखा कि इतना ज्यादा मैंने गिरा दिया है। तो फिर यशोदा मैया जब आई तो बहुत खुश हो गई। उनको लगा कि मेरा बेटा कितना बुद्धिमान हो गया है कि बर्तन के सबसे नीचे मारा उसने, ऊपर नहीं मारा, क्योंकि उसको मालूम था, उनको मालूम है कि नीचे मारेंगे तो सारा गिर जाएगा।
फिर यशोदा मैया उनको सोचती हैं कि इसको कुछ दंड देना चाहिए, तो डंडा लेकर के उनके पीछे पीछे भागती हैं। और कृष्ण भाग रहे हैं, कृष्ण की शक्तियां उनको कहती हैं कि पकड़ाए मत जाओ, तुम तो परम भगवान हो, तुमको दौड़ के कोई थोड़ी पकड़ सकता है, इतने साल से तपस्या कर रहे लोग तब भी नहीं पकड़ रहे। तो फिर भगवान, लेकिन कृपा शक्ति भगवान की दया करके उनको, आ, भगवान के ऊपर कृपा करके, आ, यशोदा मैया के ऊपर कृपा करके, कृपा शक्ति कहती है कि नहीं नहीं आप इनसे बंध जाओ। तो फिर डंडा लेकर के जब यशोदा मैया कृष्ण को पकड़ लेती हैं तो कृष्ण बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और ऐसे करके रोने लगते हैं, जैसे छोटे बच्चे होते हैं वो नहीं रोते, ऐसे करके जो जोर जोर से रोने लगते हैं। तो यशोदा मैया को बहुत दया आ जाती है और डंडे को सबसे पहले हटा देती है ताकि उसको डर ना लगे बच्चे को। फिर यशोदा मैया भगवान को बांधना चाहती है कि मारी तो नहीं लेकिन बांध तो दूं कम से कम, नहीं तो ये और कुछ तोड़ता फोड़ता रहेगा, आज दिवाली का दिन है, टाइम कम है। बांधने के लिए गई लेकिन कुछ भी, सारी रस्सियां, नौ लाख गायों की भी रस्सियां लगा दी, लेकिन हर बार दो अंगुल छोटी पड़ जाती थी। तो यशोदा मैया ने दो अंगुल जो ये छोटी पड़ जाती थी, तो वो क्या क्या था, एक तो प्रयास और दूसरा कृपा। अपने प्रयास से भगवान की कृपा मिलती है। तो ये फिर यशोदा मैया ने प्रयास करते करते कृष्ण की कृपा शक्ति फिर से आ गई और कृष्ण की कृपा शक्ति ने कहा कि भक्त इतना प्रयास कर रहा है, इसके ऊपर कृपा करनी चाहिए। फिर भगवान ने कहा ठीक है बांध लो मुझे। तो फिर भगवान बांधने को जब तैयार हुए तो यशोदा मैया ने अपने जूड़े का जो धागा होता है उसको निकाला और उससे कृष्ण को बांध दिया। फिर भगवान कृष्ण बंध गए, लेकिन यशोदा मैया अपना काम करने चली गई। तब तक वहां पर बलराम जी आए। बलराम जी ने कहा कि कौन है ये जो कि कृष्ण को बांध दिया है, जानते नहीं हो ये नरसिंह देव है, ये यही जो है बहुत शक्तिशाली है और यही राम था पिछले जन्म में, यही परशुराम भी है, ये सबसे शक्तिशाली व्यक्ति परम भगवान है, विराट रूप के रूप में इसकी पूजा होती है, ब्रह्म ज्योति के रूप में इनकी पूजा होती है, तुम लोगों ने इनको बांध दिया, किसने बांध दिया इनको? तो <laughs> यशोदा मैया वहां पर आती है कि मैंने बांधा है, तुमको क्या करना है। <laughs> तो बलराम जी जो है, यशोदा मैया कहती हैं कि ये नरसिंह देव है, यही मेरे सारे अवतार मेरे ही घर में होने हैं, हैं?
मेरे घर में सबको पैदा होना है क्या? तो फिर उसके बाद यशोदा मैया इनको भी डांटती है, कहती है कि जाओ यहाँ से, नहीं तो तुमको भी बांध देंगे यहाँ पे। तो फिर बलराम जी को डर लगता है, बलराम जी भागते हैं वहां से। और फिर बाद में कृष्ण को आकर के कहते हैं कि देखो मैंने तो पहले ही तुमको बोला था, ये चोरी वोरी के काम जो करते हो ये ठीक नहीं। अरे सामान्य इंसान के जैसे रहा करो, जो मेहनत से कमाओ खाओ। <laughs> भगवान कहते हैं कि भाई मैं इसीलिए तो चोरी करता हूँ कि मैं अपनी मेहनत का खाता हूँ, मैं किसी का अपने बाप का नहीं खाना चाहता। ये 9 लाख गाय खरीद लिए हैं तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं इनका खाऊंगा, मैं मेहनत से चोरी करके खाना चाहता हूँ। <laughs> भगवान जो है वो चोरी का मेहनत करना चाहते हैं, तो इसीलिए भगवान इनको आ, फिर ये बलराम जी कहते हैं कि अब यशोदा मैया ने बांधा है, मैं नहीं खोल सकता। अगर ब्रह्मा जी भी बांधे होते तो मैं खोल सकता था, लेकिन क्योंकि यशोदा मैया ने बांधा है इसको नहीं खोल सकते। फिर बाद में <clears throat> ये चले जाते हैं बलराम जी, भगवान बेके बेके चल के उन दो पेड़ों को उस उखल में फंसा करके तोड़ देते हैं। सारे लोग आते हैं और वो दोनों पेड़ का उद्धार हो जाता है। दोनों भगवान कृष्ण की परिक्रमा करते हैं और नलकुंवर और मणिग्रीव बोलते हैं कि मैं हम लोग आज से केवल आपका भजन करेंगे, ये स्पोर्टिंग इन द वाटर्स बंद करेंगे। <laughs> ये जो पानी में नहा रहे थे, इधर उधर खेल रहे थे, ये सब अब नहीं करना है, अब प्रॉपर साधना करनी है, जूम पे क्लास होगी, सब वो सब करना है, अब जो है ये नहीं करना है, ठीक है। तो प्रॉपर साधना <laughs> करने के लिए वादा करके नलकुंवर और मणिग्रीव चले जाते हैं। फिर उसके बाद भगवान ये जब पेड़ गिरता है तो सारे लोग वहां पर आ जाते हैं, सब लोग बोलते हैं भाई कौन ये पेड़ तोड़ दिया भगवान। तो बच्चे बोलते हैं कि ये कृष्ण ने ही तोड़ा है। तो बच्चों को बड़े लोग डांट के भगा देते हैं कि भाई पागल हो क्या, इतना छोटा बच्चा तोड़ेगा, भागो यहाँ से तुम लोग। और फिर किसी को भी विश्वास नहीं होता है। यशोदा मैया इत्यादि सब लोग आते हैं, भगवान को गोबर से नहलाया जाता है, गोमूत्र से नहलाया जाता है। और फिर उसके बाद तब तक नहीं, उससे पहले नंद बाबा आ जाते हैं। नंद बाबा आते हैं, नंद बाबा देखते हैं कि कौन है मेरे बच्चे को बांध दिया है, है? तो फिर नंद बाबा उनको सम, सबको खोल देते हैं भगवान कृष्ण को। और भगवान कृष्ण फिर नाराज हो जाते हैं यशोदा मैया से और कहते हैं कि मैं जा रहा हूँ सारे ब्रज में बताने के लिए कि मैं केवल नंद बाबा का पुत्र हूँ, तुम्हारा पुत्र नहीं हूँ यशोदा का।
<laughs> मैं केवल नंद बाबा का पुत्र हूं। तो नंद बाबा भी कहते हैं हाँ सही बात है, सही बात है, वेरी गुड, तुम चिंता मत करो, इन इनसे बात नहीं करना यशोदा से, ठीक है, अच्छी बात है, ऐसा नंद बाबा बोलते हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद यशोदा मैया नंद बाबा को कृष्ण कृष्ण को लेकर के खिलाते रहते हैं। यशोदा मैया वहीं पर आती हैं और कृष्ण जंप करके उनके गोद में चले जाते हैं, यशोदा मैया के। तो ये जो लीला है ये इसको दामोदर लीला कहा जाता है। ये दिवाली के दिन हुई थी, इसलिए इस महीने को दामोदर महीना कहा जाता है। तो ये थोड़ा सा मैंने महात्म्य बताया। और इसका एक और बहुत स्पेशल भी है कि कार्तिक का जो महीना है इसमें राधा रानी बहुत कृपालु होती है। भीष्म देव ने भी इसी समय पे शरीर छोड़ा, इसी समय में शरीर छोड़ा था। और रास पूर्णिमा इसी महीने में आती है। ऊर्जा व्रत भी इस महीने के व्रत को कहा जाता है। एक बार सत्यभामा ने ये पूछा था भगवान से कि मैं कैसे आपकी इतनी प्रिय बन पाई कि आप पारिजात का एक फूल लेके आए थे रुक्मिणी के लिए, लेकिन मेरे लिए तो आप पूरा पेड़ ही लेके आ गए स्वर्ग से, तो मुझे इतना प्रेम आप क्यों करते हैं? तो भगवान ने ये बताया कि तुमने एक समय अत्रिकुल में एक देव शर्मा नाम के ब्राह्मण थे, उनकी पुत्री थी तुम, और हरिद्वार में, और चंद्र शर्मा से तुम्हारा विवाह हुआ था। एक दिन तुम्हारे पति और तुम्हारे पिताजी दोनों किसी राक्षस के द्वारा खा लिए जाते हैं। तुमको इस संसार में सब कुछ नीरस लगता है और तुम कार्तिक का व्रत और तपस्या इत्यादि सब करने लगती हो, तुलसी की सेवा करने लगी। तुलसी की एक वाटिका बना करके तुम उनकी सेवा कर, करती रही। एक दिन कार्तिक का व्रत चल रहा था, तुम बहुत बीमार थी, जल में स्नान करने के लिए गई, लेकिन नीचे से निकल नहीं पाई, वापस नहीं आ पाई, क्योंकि तबीयत बहुत खराब थी। तो फिर वहीं पर उनका शरीर छूट गया और अगले जन्म में वही सत्यभामा के रूप में जन्म लेती हैं। तो कार्तिक में सुबह स्नान करने का बहुत महत्व है। और एक समय की बात एक और भी है कि एक मदालसा नाम की एक रानी थी, वो अपने राजा की बहुत प्रिय थी, बहुत सेवा करती थी। लेकिन एक दिन वो <clears throat> मदालसा जो है वो राजा के बुलाने पे नहीं गई। राजा को गुस्सा आया, उसने पूछा कि तुम क्यों नहीं आई? तो मदालसा ने बताया कि मैं कार्तिक का दीपदान कर रही थी। तो उन्होंने बोला कि इसका क्या महत्व है? तो राजा को मदालसा ने बताया कि पिछले जन्म में मैं एक चूहिया के रूप में थी और रात में खोज रही थी कि कोई कुछ खाने को मिले। तो कुछ दीप रखे हुए थे, उसमें घी जो लगा हुआ था उसको मैं खा रही थी। वो दीप मेरे दांत में फंस गया और वो जला हुआ ज, जल तो रहा ही था वो दीप, नीचे का घी मैं खाना चाहती थी, मेरे दांत में फंस गया और जलने लगा। तो मैं जंप करने लगी और जंप करके वो जो मैंने किया उससे भगवान ने उसको कार्तिक महीने का दीपदान समझ लिया और भगवान ने उनके ऊपर बहुत विशेष कृपा की और उनको अगले जन्म में रानी का रूप दिया गया। तो उसी समय वो जल करके वो चूहिया वहां पे मर गई और रानी का रूप मिला। तो इसलिए कार्तिक में बहुत, और भी एक दो हरि मेधा और सुमेधा की भी कथा है, लेकिन अभी हम बहुत सारा न करके लोमश ऋषि की भी कहानी आती तो इसका कभी विस्तार से और चर्चा करेंगे। तो क्या करना है इसके ऊपर थोड़ा हम पद्म पुराण में कार्तिक में क्या करना चाहिए इसके विषय में लिखा हुआ है, उसको हम पढ़ते हैं। सबसे पहले तो हर एक भक्त को ये चाहिए कि कार्तिक के व्रत को लेना चाहिए। तो हम अभी कार्तिक के व्रत के बारे में पांच छह चीजें जो हमको करनी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो एक तो ये है कि हरि जागरणम, पहला सुबह ब्रह्म मुहूर्त से पहले उठ जाना। तो साढ़े पांच बजे से लेके चार बजे से लेके साढ़े पांच बजे तक के बीच में उठ करके हरिनाम जप इत्यादि फ्रेश होकर के करना चाहिए। तो हरि जागरणम प्रातः स्नानम, प्रातः काल में स्नान करना। ये गंगा जल आप खरीद सकते हैं, आज कल से शुरू हो रहा है कार्तिक, तो गंगा जल की दो बूंद डाल करके आप स्नान करें। एक तो ये, फिर तुलसी सेवनम, तुलसी की सेवा करें। तो तुलसी को जल देना, तुलसी की परिक्रमा करना, तुलसी को दीप दिखाना। और हरि जागरणम प्रातः स्नानम तुलसी सेवनम दीप दानम, तो भगवान कृष्ण को, यशोदा दामोदर को दीप दिखाना और तुलसी को दीप दिखाना। हम्म और पांचवा है उद्यापनम। हरि जागरणम प्रातः स्नानम तुलसी सेवनम दीप दानम उद्यापनम, ये पांच चीजें हमको करनी चाहिए। इसके साथ साथ दामोदर अष्टकम और गोपी गीत का उच्चारण करना चाहिए। तो इसी लिंक पर हर दिन शाम को साढ़े सात बजे, कल से ये शुरू होगा, साढ़े सात बजे से सवा सात बजे तक, और उसके बाद फिर श्रीमद् भागवतम मैं पढ़ाऊंगा। तो साढ़े सात बजे से सवा आठ बजे तक ये दामोदर अष्टकम और गोपी गीत होगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहीं पे बस लॉग इन करके आपको इसमें ज्वाइन करना है। तो ये हर दिन,
Hare Krishna. प्रभु जी जैसे ये दामोदर अष्टकम और गोपी गीत होते हैं सुबह में भी कर सकते हैं?
हाँ सुबह भी, भी कर सकते हैं, शाम को भी कर सकते हैं, कभी भी कर सकते
ठीक।
Hare Krishna प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। प्रभु जी उद्यापन मतलब क्या?
हैं। उद्यापनम का मतलब बता रहा हूं मैं धीरे धीरे, अधीर नहीं होना है, है ना? नहीं, प्रातः स्नानम, तुलसी सेवनम, दीप दानम। और उद्यापनम का मतलब है कि कोई लिफाफा या गुल्लक या कुछ बनाना है और उसमें थोड़े थोड़े पैसे, जैसी हमारी क्षमता हो, प्रतिदिन उसमें एक रुपए, दो रुपए, सौ रुपए, जो भी आपने कुछ नियम, नियम बनाया, पाँच सौ रुपए रोज, या जो भी आप नियम नहीं, मान लो किसी दिन एक रुपए डाल दिया, किसी दिन पाँच सौ भी डाल सकते हैं, किसी दिन, हर दिन कुछ ना कुछ लिफाफे में या गुल्लक में कहीं पर डालना है। आप मार्केट से देख सकते हैं, जो भी नोट भी डाल सकें ऐसा गुल्लक, क्योंकि ऐसा भी नहीं है कि हमेशा एक ही रुपए डालना है, ऐसा नहीं, जैसे भी अपना इसको डाल करके रखना है और कभी जो प्रचार कार्य में या फिर भगवान की सेवा में इस दान को, हर दिन करने वाले दान को हम लगा सकते हैं। तो सात चीजें मैंने आपको बताई: हरि जागरणम, प्रातः स्नानम, दीप दानम, तुलसी सेवनम, उद्यापनम, ये पांच चीजें, प्लस ये गोपी गीत और दामोदर अष्टकम का उच्चारण। ठीक है। तो कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि इस समय पे जमीन पे आ, वो जो है शयन करते हैं, तो ये आपके ऊपर है। ब्रह्मचर्य का पालन बहुत जरूरी है इस एकादशी में। तो कई बार हस्बैंड वाइफ अलग-अलग सोते हैं, ये भी बहुत अच्छा रहता है। तुलसी को जल देना ये बहुत महत्वपूर्ण है। तुलसी को परिक्रमा करना, तुलसी देवी भगवान के चरणों में अर्पित भी की जा सकती हैं, तो वो भी आप प्रतिदिन कर सकते हैं। ठीक है। तो अभी मैं संकल्प के लिए थोड़ा बोलूंगा। और एक है कि उड़द की दाल नहीं खानी, कार्तिक में उड़द की दाल नहीं खानी होती। हम्म। अगर कोई व्यक्ति कार्तिक में
Hare Krishna प्रभु जी।
सुबह उठ करके, हाँ यस माता जी,
एक सरसों के तेल भी अवॉइड करते हैं?
नहीं,
नहीं, माता जी बताते हैं हमारे सेंटर में।
अ, सरसों के वो दीप दान के लिए अगर कुछ नहीं है तब तिल का तेल यूज कर सकते हैं, पर ऐसे सरसों के तेल को अवॉइड नहीं करते। और
प्रभु जी अगर सब्जी वगैरह जैसे बनाते हैं तो वो।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ तो अभी तक तो मैंने नहीं पढ़ा है, मैं चेक कर लूंगा अगर कोई ऐसा होगा तो। कार्तिक में ऐसा कुछ नहीं है सरसों के तेल का, तो ऐसा कहीं पर ऐसा।
हाँ, हमारे माता जी सेंटर में माता जी बताते हैं ना, मोनिका माता जी।
अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं तो मैं एक बार डिस्कस कर लूंगा उनसे, है ना। ठीक है, मैं डिस्कस कर लूंगा उनसे।
एक बार लुधियाने वाली माता जी थे ना, हमने उनसे भी पूछा था तो उन्होंने आपकी तरह ही बताया था कि ऐसा कोई रूल नहीं है।
हाँ, तो ये कभी कभी एक्चुअली क्या होता है, हम सब भक्त भी थोड़ा बहुत सुन करके ही रिपीट करते हैं। तो कुछ एक भक्त क्या होता है कि शास्त्रों में बहुत सारे नियम बताए गए हैं, तो श्रील प्रभुपाद ने जो नियम बोला है वो हम फॉलो करते हैं। जैसे सुर- सरसों के तेल नहीं खाने का कुछ महिमा बताई गई है, या फिर अ, चतुर्मास में अगर कोई व्यक्ति अ, अ, कुछ और भी नियम है वो अगर पालन करें, जैसे कि कुछ लोग ऐसा करते हैं कि तेल नहीं लगाते पूरे शरीर में, है ना, तो उनको बहुत सुंदर शरीर मिलता है। कुछ लोग नमक नहीं खाते हैं, नमक नहीं खाने पर भी कुछ विशेष फल मिलता है। पर प्रभुपाद जी ने जितना बताया उतना बहुत है हमारे लिए, है ना। नहीं तो दीपदान करते हैं, दामोदर अष्टकम पाठ कर रहे हैं, गोपी गीत का पाठ कर रहे हैं, जो जितना प्रभुपाद जी ने बताया वो ही हमको फॉलो करने में ठीक रहता है। प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठना, ये सब प्रभुपाद जी ने बोला है। तो जो प्रभुपाद जी बोल रहे हैं वो ही हम, क्या होता है कि हम सब भी भक्त हैं ना, तो वो सब भी कुछ भक्त से डिस्कस करते हैं, वो ये बोल देते तो हम भी बोल देते हैं, लेकिन फिर आ, आगे चल के कई बार ऐसा हो जाता है। तो इसमें कोई नहीं, मैं भी चेक कर लूंगा अगर ऐसा कुछ है। अभी तक तो हमने कभी नहीं किया, पर अभी आप यही फॉलो कीजिए जितना मैंने बताया ना, उतना ही फॉलो। गंगा जल लेके आ जाइए। तुलसी का पौधा किसके किसके पास नहीं है? तुलसी का पौधा आपके किसके घर में नहीं है तुलसी का पौधा? सभी के घरों में है तुलसी का पौधा। <laughs> ठीक है, राधिका माता जी हैंड रेस कर रहे हैं। माता जी आपके पास तो है ही है। राधिका माता जी।
नहीं है प्रभु जी, हमारे यहाँ होता नहीं है तुलसी, इसलिए लेते हैं, मम्मी से लेती हूँ मैं।
हाँ हाँ, वो तो किसी नर्सरी से ले सकते हैं। तो रितु माता जी, आप जो तुलसी का पौधा कहीं पर नहीं है तो आप अपने मोबाइल में ना कुछ तुलसी के पत्ते, देखो मैं दिखाता हूँ अगर मेरे पास होगा तो। मैं भी कभी कभी ट्रैवल करता रहता हूँ, तो एक छोटी सी डाल के जैसी तुलसी की सुखा करके आप रख सकते हैं अपने पास। ठीक है, ये मैं आपको स्टूडेंट्स के लिए स्पेशल ट्रिक बता रहा हूँ। हम्म, तो मैं ये मोबाइल का कवर होता है ना आपका, उसके पीछे ये आप उसके अंदर तुलसी का वो एक डाल थोड़ी सी मंजरियों के साथ कुछ ऐसा ना रख के रख सकते हैं। फिर इसी में भगवान की फोटो लेकर के इसकी चार परिक्रमा लगा सकते हैं। तुलसी के साथ जप करने का भी एक बहुत विशेष महत्व है, तो ये भी आप कर सकते हैं। लेकिन ये क्रिटिकल केस में जहां पे जीवित तुलसी आपके पास नहीं है, तब वहां पर ये किया जा सकता है।
Hare Krishna Prabhu ji.
ठीक है।
प्रभु जी जैसे विग्रह सेवा करते हैं और तुलसी पत्र आवश्यक होता है, तो जैसे सर्दियों के टाइम पे मतलब तुलसी सूख जाती है, तो उस टाइम पे क्या करना चाहिए?
हाँ, तो कोशिश करना चाहिए कि ऐसा कर, कर कुछ हो जाता है तो हमको तुलसी जी को अ, जो सूख गई है या जो हो गया है तो कुछ ऐसा सूखा पत्ता या सूखी डाली ये हम रख सकते हैं, उससे भगवान की सेवा उपासना में और कर सकते हैं। और जो पौधा अगर सूख गया है तो भी वहाँ पर उसको अल्टर में रखने में कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, अगर कोई और नहीं है तो, है ना।
ठीक है।
ठीक है। और कोई ऋतु माता जी आप, अच्छा वो आप पौधे के लिए कह रहे हैं कि वहाँ ठंड बहुत है रामपुर में, है ना? है ऋतु माता जी? आपकी आवाज नहीं आ रही बेटा। ना ना, आवाज नहीं आ रही बेटा आपका। चल ठीक है। तो मैंने पाँच चीजें ये जो कार्तिक में आपको ये साथ साथ सा, ये साधना कार्ड है, ये आपको ग्रुप में मैं शेयर करवा दूँगा। हम्म, ये साधना कार्ड आपको भरना बहुत जरूरी है। हम्म, तो सभी को साधना कार्ड मैं ये आपको कार्ड दूँगा। साधना कार्ड भर के पर्सनली मुझे भेज सकें तो वो तो बहुत ही अच्छा है, और ग्रुप में भेज सकें तो बहुत अच्छा है, नहीं तो पर्सनली आप मुझे भेज सकते हैं। मैं अपना नंबर यहाँ पे डाल रहा हूँ, तो उससे आ, इसमें ज़्यादा शर्माना नहीं है। कई लोग ये सोचते हैं कि मैं कैसे बताऊँ कि मैं इतना माला कर रही हूँ, इतना भजन कर रही हूँ। कोई प्रॉब्लम नहीं है आपके, मैं ज़्यादा इम्प्रेस नहीं होऊँगा, चिंता मत कर। <laughs> बहुत सारे भक्तों को देखा है, है नहीं? तो इसलिए आप ऐसा निश्चिंत रहिए कि मेरा ईगो ना बढ़ जाए या कुछ, ये सब कुछ भी नहीं होगा। मैं ये नंबर आपको दे रहा हूँ, तो आप, ये मेरा नंबर है, मैंने चैट में डाला है, है ना? नहीं तो सभी को, सभी को ये नंबर पे मैसेज कर सकते हैं आप कि प्रभु जी मेरा ये साधना हुआ, या मुझे साधना कार्ड का फॉर्मेट भेज दीजिए, तो मैं साधना कार्ड का फॉर्मेट आपको भेज दूँगा। उस, उस फॉर्मेट में आप, अ, साधना जो है लिख सकते हैं। जैसे देखो ये भक्त हैं, देखो अनीता माता जी, इन्होंने ये देखो लिख करके भेजा है ना, मा-, माता जी ने साधना, इसमें सारा इन, इन्होंने लिखा है। सोलह माला कब शुरू की, दिन में कितने घंटे सोए, रात कब सोए, सुबह कितने बजे उठे, तुलसी के समक्ष बैठ के जप किए कि नहीं, तुलसी को जल दिया कि नहीं, परिक्रमा किया कि नहीं, ब्रह्म मुहूर्त में स्नान किया कि नहीं, है ना। तो ये सारा चीज़ें, ये देखो सौम्य किशोरी माता जी, इन्होंने तुलसी पर पत्ते को अर्पित करने को भी अपने साधना कार्ड में डाला है। साथ में नरसिंह कवच का भी माता जी पाठ करते हैं। तो ये बहुत लंबा साधना कार्ड है माता जी का, देख रहा हूँ, it's a very big sadhana card माता जी भेजते हैं। और हर दिन चौसठ माला सौम्य किशोरी माता जी करते हैं, है ना। तो है ना, नहीं और जमीन पे मोबाइल स्विच ऑफ करना करना चाहिए आप, है ना, नहीं ठीक है। तो मैं संकल्प कर रहा हूँ, आप सब लोग आ, मेरे पीछे पीछे बोल।
कृष्ण Hare Krishna प्रभु जी, धन्यवाद। अपना आवाज नहीं आ रही प्रभु जी।
प्रभु जी दवा आवाज ही नहीं आ रही आपकी।
अब नहीं आ रही आवाज? Hare Krishna,
प्रभु जी कट रही है, प्रभु जी कट रही थी।
Hare Krishna. अच्छा, कट रही थी, अभी ठीक है? अभी ठीक है आवाज?
यस प्रभु जी। प्रभु जी अभी संकल्प कराएँगे प्रभु जी कि शाम को करा सकते हैं।
हाँ, शाम को करना है, ठीक है, शाम वाली।
प्रभु जी मैं ना वो डेपुटेशन उसके लिए वो लंच तैयार करी थी प्रभु जी।
शाम में बहुत से भक्त नहीं रहेंगे जी।
अच्छा अच्छा, नहीं तो,
<laughs> हम लोग ज्वाइन नहीं कर रहे तो कर देंगे।
तो मैं ऐसा आपको ये, ये जो है ये मैं पत्र भेज भी दूँगा, ठीक है। तो जो बाद में करना चाहें वो बाद में भी कर सकते हैं, ठीक है ना।
ठीक ठीक है प्रभु जी।
दंडवत प्रणाम। आज से कार्तिक स्टार्ट है क्या प्रभु जी? कल से? Hare Krishna, दंडवत प्रणाम प्रभु जी।
माता जी कल से है बोले थे प्रभु जी।
कल से है ना माता जी? हाँ, ओके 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 मा,
सत्रह प्रभु जी।
ओके ओके माता जी, थैंक यू।
Hare Krishna, ये कार्तिक कल से शुरू हो रहा है, ठीक है। <laughs> तो ठीक है, आप ऐसा, ऐसा भी कर सकते हैं कि कल से हम जो है संकल्प करें, ठीक है।
माता प्रभु जी आपका वॉइस कट रहा है बीच में। Hare Krishna, दंडवत।
अच्छा, Hare Krishna, अभी भी कट रहा है आवाज?
अभी ठीक है प्रभु जी।
कट रहा।
ठीक है, तो मैं अ, ऐसे भी कर सकते हैं, हम कल से कर सकते हैं। वैसे तो कार्तिक परसों से शुरू हो रहा है, लेकिन पूर्णिमा से क्योंकि हम लोग पालन करते हैं इसलिए हम कल से इसको करेंगे। तो फिर आप जो हरि जागरणम इत्यादि है, तो जो लोग अभी कर सकते हैं वो अभी अ, कर लीजिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि फिर संकल्प लेने पर थोड़ा शक्ति मिलती है, है ना नहीं? बाकी तो सब ठीक है, है ना नहीं?
Hare Krishna Prabhu ji.
प्रभु जी हाथ में जल लेके करना है?
हाँ,
हाथ में जल लेके करना है?
हाथ में जल लेकर के अभी मत करो, क्योंकि <laughs> आपका टूटने वूटने का चांस रहता है।
नहीं प्रभु जी, ये कार्तिक का नहीं, वो वाला बड़ा मुश्किल होता है चातुर्मास का, कार्तिक का तो कभी नहीं होता है।
देख लो आप, मैं भी पहले ना, मैं भी यही करवाता था सबको, प्रॉपर संकल्प लेकर के आ, और जो आ, वो करके करता था, लेकिन मैंने देखा कि बहुत सारे लोगों की टूट रहा है।
अच्छा।
तो फिर मैंने कहा कि आप भगवान से प्रार्थना करके बस भगवान का आशीर्वाद लेकर के करेंगे, क्योंकि जब हम पंचरात्र का इस्तेमाल करते हैं तो फिर वो थोड़ा सा ज़्यादा फिर एनर्जी वाला होता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि फिर उसमें टूटे तो ठीक नहीं होता है ज़्यादा। तो इसलिए अभी जल लेकर के संकल्प नहीं कर रहे हैं, है ना नहीं? बस मेरे पीछे पीछे बोलिए आप लोग, है ना? ठीक है, भगवान से प्रार्थना करते हुए बोलिए।
ट्रैवलिंग में प्रभु जी, ट्रैवलिंग के लिए भी बता दीजिए ना, अगर कोई ट्रैवलिंग में हो, जैसे सब लोग अभी काफी लोग यात्राओं में जाएँगे तो उस टाइम पे हमको कैसे फॉलो करना है सब चीजें?
हाँ, ट्रैवलिंग में ये सब नियम फॉलो होने में कोई दिक्कत नहीं होती। उड़द की दाल जो साउथ इंडिया वाले हैं ज़्यादा इडली सांभर और ये अ, या वड़ा और ये सब नहीं खाना, सारा उड़द का ही होता है। तो अ, डोसे वोसे <laughs> ये सारी जो जो भी डोसे तो चावल के बनते हैं कई बार, तो जो भी आप देख सकते हैं ये अवॉइड करने का प्रयास कीजिए उड़द की दाल। और तुलसी के लिए अ, तुलसी पत्र अर्पित करना, तुलसी को जल देना, ये सब मैंने आपको बताया कि एक सूखी डाल के जैसी आप कुछ रख लीजिए। जैसे आप देख रहे हैं ना, ये मेरा मेरे पास है, ये देखो, देख रहे हैं ना, तुलसी यहाँ पे रखी हुई है ना, तुलसी देवी रखी हुई है। तो इसका ऊपर का जो ये पार्ट है, इतना हमने अगर रख लिया अपने पास, मोबाइल में रख लीजिए, तो आप उसी से ही तुलसी वाला सारा कुछ कर सकते हैं इमरजेंसी में। ऐसा नहीं कि इसको परमानेंट बना लिया है, यही ऐसे ही करते हैं, है ना नहीं। और दूसरा, अ, जब कार्तिक में स्नान करने के लिए गंगा जल इत्यादि आप एक छोटी सी बॉटल रखिए, छोटी सी बॉटल ना, इतनी बड़ी बॉटल कोई रख लीजिए, उसको अपने पास एक टॉयलेट किट में हमेशा रखिए। जब भी आप वॉशरूम में स्नान करने जाते हैं, दो बूंद बाल्टी में डाल लीजिए और उससे स्नान कर लीजिए। ठीक है कि नहीं? तो ये हो गया, बाकी कुछ
यात्रा में कैसा करेंगे प्रभु जी? यात्रा होंगी जब पाँच छह दिन
देखो प्रातः काल स्नान करना तो कोई दिक्कत नहीं है, सुबह स्नान करने में गर्म पानी ले लीजिए, लेकिन हाँ
तो हो जाएगा। तुलसी पूजा और वो कैसा होगी यात्रा में? मायापुर जा रहे हैं ना हम लोग।
हाँ तो दीप दान करने के लिए आप अपने पास एक डिबिया बनाइए, उसमें घी के दिए बना लीजिए नब्बे, लगभग ninety two sixty two ninety है ना, बना करके अपने पास रख लीजिए, ठीक है।
जी।
और जहां भी आपको अवसर मिले, कुछ नहीं है तो मोबाइल में आप ये मोबाइल में आप उसकी फोटो निकालिए, तुलसी देवी का फोटो मिल जाता है, हम्म, उनको आप अर्पित कर लीजिए।
जी।
आप समझ पा रहे हैं?
जी जी।
ठीक है। हमारे एक भक्त हैं, उनका नाम धन्ना सिंह प्रभु। एक दिन बस में मुझे बोलते, प्रभु जी आप मेरे पास बैठो प्रभु जी। तो मैंने बोला ठीक है, फर्स्ट सीट पे बैठे हुए, तो मुझे बैठा लिया अपने पास। उसके बाद फिर तो उन्होंने माचिस निकाली, मोबाइल में राधा दामोदर का फोटो निकाला, यशोदा दामोदर का, और कहा कि अरे मैंने दीपदान नहीं किया। माचिस निकाला, माचिस जलाया और उसी से दीपदान कर दिया। तो पहले आर्मी में थे, अभी उनकी पचासी साल उम्र हो रही है। खैर उनको इतना बुरा नहीं वो कहते, पर ये मैं कह रहा हूँ उनका डेडिकेशन कितना है देखिए, है ना। तो दिस इज, वहां पे दीप नहीं था, कुछ भी नहीं था, तो उन्होंने माचिस ही अर्पित कर दिया भगवान। पर हमको ऐसा नहीं करना है। आप सत्तर अस्सी दीप का एक छोटा सा डिबिया बना लीजिए, छोटे दीप खरीदिए, घी में डुबो करके उसको रख लीजिए परमानेंट अपने पास, जहां भी जाएं जैसे भी करें वो अपने पास रखिए। और वो दीप को जला करके एक छोटा सा लाइटर रखिए कहीं भी जा रहे हैं। और ये हमारे छोटे दिए भी मिल जाते हैं वैसे तो, छोटे दिए उससे आप कर सकते हैं ना दीपदान, उससे भी कर सकते हैं। ठीक है, उसको धो करके रख।
Hare Krishna प्रभु जी, आपने वो जो मोबाइल फोन वाला बताया था।
हाँ, मोबाइल फोन वाला आप स्टूडेंट्स जो लोग हैं उनके लिए ये अच्छा है, मोबाइल फोन वाला हम्म कर सकते हैं।
नहीं प्रभु जी, जो यूज के लिए आप बता रहे थे
मोबाइल क्या यूज के लिए?
कि यूज नहीं करना है, आप कुछ इससे रिलेटेड बता रहे थे, फिर आपकी आवाज।
जप करते समय, जप करते समय एक हाथ से जप कर रहे हैं, कई लोग ऐसे करते हैं ना, माला में से उंगली निकल निकली रहती है, तो ये जो उंगली निकली रहती है उसी से मोबाइल यूज करते हैं। ये ऐसे नहीं करना। और या अंगूठे खाली रहते तो अंगूठे से, मतलब आध्यात्मिक चीजों को ध्यान पर, मतलब हार्ट इसको समझना है।
ठीक है।
What is the mood? The mood is Krishna has, हमको ये अवसर दे रहे हैं भगवान कार्तिक का व्रत करने का। हम बहुत सौभाग्यशाली हैं, कुछ ज्यादा लगता भी नहीं है। गंगा जल कितने का मिल जाएगा आराम से, तुलसी पौधा क्या लग ही रहा है हमारा, इतने से कृष्ण प्रेम मिल रहा है, हमको क्या चाहिए। और छोटी छोटी चीजें और क्या लेंगे, इससे ज्यादा मेहनत तो नॉर्मल आईएएस से मिलने के लिए होती है।
नॉर्मल आईएएस से मिलने के लिए होती है। बाद में कई बार होता है कि वो उतना जो है इतने शुद्ध नहीं होते, वो भी बहुत कई बार तो बहुत करप्ट होते हैं। एक हमारे यहाँ पे एक आईएएस आए थे, इतने करप्ट थे, इतने करप्ट थे, <laughs> लोग पब्लिक एकदम परेशान हो जाए। ठीक है, अ, और कोई कुछ पूछना चाहते हैं?
Hare Krishna प्रभु जी। प्रभु जी जैसे आपने डूज बताए थे, तो जैसे उद्यापन बताया था आपने, तो एक बार तो इसे एक्सप्लेन कर दीजिए और डोंट्स एक बार और बता दीजिए कि मतलब क्या नहीं करना चाहिए।
तो अभी डूज पे ही फोकस करना है। डोंट्स में मैंने बताया आपको कि आ, ये पालन करना है ना, मतलब कोशिश ये उड़द की दाल नहीं खानी है। हम्म, और वैसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कोई लोग कहते भाई गुस्सा नहीं करना चाहिए या ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इतना सारा तो हमसे एकदम से गुस्सा नहीं आएगा, ऐसा तो नहीं हो पाएगा, इसलिए इसका संकल्प नहीं। तो अभी पहले संकल्प हम कर लेते हैं कुछ भक्त को, मैं फिर मैं बाद में फिर और एक्सप्लेन करूंगा, है ना? ठीक है। हाँ, पावना माता जी आप भी कुछ कहना चाहते हैं?
ठीक है।
पावना माता जी।
हाँ जी, Hare Krishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
हाँ।
अ, प्रभु जी जैसे हमारे ना सूतक लगा हुआ है, मतलब अठारह तक, तो फिर दो दिन कैसे पॉसिबल होगा दीपदान का?
हाँ, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप भगवान को उपचार वाली चीजें नहीं करनी, दीप दान, जल देना, ये सब नहीं करना।
हम्म,
बाकी चीजें आप कर सकते हैं जिसमें भगवान को या विग्रह को स्पर्श डायरेक्ट नहीं हो रहा है, वो सब कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, ओके।
जैसे दीप दान नहीं कर सकते आप, तो दर्शन कर सकते हैं, भागवत पढ़ सकते हैं, ये सब कर सकते हैं।
हम्म, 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 ठीक है प्रभु जी, thank यू प्रभु जी।
ठीक है, और इसमें कोई अपराध नहीं है, दो दिन आपका नहीं हुआ, मिस हुआ तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे माताएं जब अशुद्ध अवस्था में होते हैं, तो अशुद्ध अवस्था में जब माताएं होते हैं तो उस समय फिर आपको वो चार दिन पांच दिन आपको फिर आ, ये जैसे तुलसी को वो देना या फिर वो स्पर्श करने वाली जो चीजें हैं, क्योंकि पंचरात्र में शुद्धता का ध्यान रखा जाता है।
ओके ओके। हम्म, जरूर। हम्म,
भागवत विधि में तो कोई शुद्धि अशुद्धि का नहीं है, लेकिन पंचरात्र में है, इसलिए इसका पालन करना चाहिए।
ओके
तो उस समय आप नहीं भी करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है ना?
ठीक है। ओके प्रभु, ओके प्रभु, thank you Prabhu ji, Hare Krishna.
ठीक है, तो मैं बोल रहा हूँ इसको, मंत्र को आप मेरे साथ बोलिए। सिर्फ बोल करके ही हम कर रहे हैं, वैसे हम जल के साथ नहीं कर रहे। कार्तिके हम करिष्यामि प्रातः स्नानं जनार्दनः।
अच्छा। प्रीत्यर्थम तव देवेशा दामोदर मया सह। फिर से मैं बोल रहा हूँ, कार्तिकेऽहं करिष्यामि प्रातः स्नानं जनार्दनः। प्रीत्यर्थं तव देवेश दामोदर मया सह। ठीक है, तो अभी आपने थोड़ा संकल्प लिया और हम इसको,
धन्यवाद प्रभु जी।
ठीक है, तो अभी पालन करने का प्रयास करना है ना। अलार्म अलार्म लगा लीजिए ताकि आपको सुबह उठ जाएं आप, है ना। नहीं न- और कुछ लोग ये भी कर सकते हैं, फ्रेंड्स को आप बोल दीजिए, जैसे आपके मान लो दिव्यांश प्रभु है ना, दिव्यांश प्रभु को, फिर राम गोपाल प्रभु को आप बोल दो कि प्रभु जी मेरे को उठा देना सुबह। कम से कम कितना भी क्रिटिकल हो जाए, साढ़े पाँच बजे ब्रह्म मुहूर्त शुरू होता है, उससे पहले आपको स्नान करके जप शुरू कर देना है। तो सबसे बेस्ट है कि चार बजे उठ जाए, या और पहले उठ सके तो तीन बजे दो बजे, वो भी अच्छा है। उठ करके सोलह माला सुबह ही कंप्लीट कर ले, पाँच बजे या चार बजे से पहले ही, तो तो बहुत अच्छा। हमारे कई ब्रह्मचारी हैं, आप देखेंगे सब सोलह माला सुबह ही चार बजे से पहले ही कंप्लीट कर लेते। <laughs> फिर उसके बाद सुबह सुबह दो घंटे श्रीमद् भागवतम पढ़ के फिर उसके बाद वो जाते हैं सेवा के लिए। देख रहे हैं आप, इतना डेडिकेशन हमारे उत्कर्ष प्रभु और मैं करते थे। उत्कर्ष प्रभु वहां पे थे, वहाँ बनारस के रहने वाले हैं, पर पूना मंदिर में ज्वाइन किया था, मुझे याद है सुबह सुबह ही एक बजे से लेकर के चार बजे तक माला कंप्लीट कर लेते थे, बत्तीस माला सुबह सुबह ही साढ़े चार बजे तक। ठीक है, और किसी को कुछ कहना है या पूछना है कुछ?
प्रभु जी शरद पूर्णिमा कल से है ना?
Hare Krishna प्रभु प्रभु जी
कल है ना शरद पूर्णिमा?
हाँ, शरद पूर्णिमा, हाँ वो खीर वाला रखने वाला जो है वो कल है, है?
हाँ।
आपको जिनके यहाँ पे,
प्रभु जी आज रात को बनाना है ना?
हाँ आज रात को बना करके आप इसको छत पे रख दीजिए, और उसके बाद अ, अगले दिन ऐसा कहा जाता है शरद पूर्णिमा के दिन अमृत की वर्षा होती है, तो वो खीर आप अलग अलग प्रकार से खीर बनाते हैं, चावल की खीर ना, बादाम और वगैरह डाल के भी बनाते हैं। खीर को पका कर
प्रभु जी पूरी रात रखे रहे छोड़ दें उसको। प्रभु जी Hare Krishna, दंडवत प्रणाम। पूरी रात छोड़ दे, पूरी रात छोड़ दे ऊपर ही छत पे।
प्रणाम।
हाँ, कुछ जाली वगैरह उसके ऊपर डाल सकते हैं ना।
हाँ हाँ।
आपने देखा कि जाली वाला एक नहीं ढक्कन होता जाली वाला, है ना, वो डाल के गंदगी उस पर ना पड़े, नहीं तो बंदर वंदर आके <laughs> कुछ कर दें तो वो भी ठीक नहीं है ना।
यस। हाँ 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 हाँ। जी जी प्रभु जी, Hare Krishna, धन्यवाद प्रणाम।
घर के हिसाब से जितना भी अगर आस पड़ोस में बांटना है तो वो भी ठीक है, आप खीर बनाइए और इसको जो है रात रख दीजिए।
हाँ हरे।
प्रभु जी आज रात बनानी है या कल रात बनानी है?
कल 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 कल
कल रात में ना, हाँ वही।
मैं एक मिनट में तिथि देख लेता हूँ, तिथि के अनुसार।
हाँ,
कल तो पूर्णिमा खत्म हो जाएगी ना प्रभु जी?
तो कल ही पूर्णिमा है, है ना? नहीं तो ये जो चतुर्दशी आज आठ बजे तक फिर पूर्णिमा है, लेकिन श्री कृष्ण शारदीय रास, तो ये जो स्मार्त मत के अनुसार तो यही है कि शाम को पाँच बजे तक इसको आ, आज कल शाम को पाँच बजे तक पूर्णिमा है। हम्म, फिर भी हम जो है श्रील प्रभुपाद का जो वो है वो हम फॉलो करते हैं, इसलिए भक्त लोग इसी दिन रखें, मंदिर में भी कल ही रखी जाएगी, कल रात में, है ना? नहीं आज रात में नहीं रखी जाएगी, कल रात में रखी जाएगी। तो इसीलिए आप वही फॉलो कीजिए ना, प्रभुपाद का जो है वो फॉलो कीजिए।
प्रभु जी अ, कल रात में बनाने के बाद फिर परसों सुबह में मतलब उनको भोग लगाना मंगला आरती के बाद।
तो मतलब प्रभु जी रात में रखकर खीर।
भोग लगाना नहीं, नहीं भोग लगा सकते हैं पहले ही।
रात वामन रूपा प्रभु जी बता रहे थे तो उन्होंने बोला था कि अ, मतलब मंगला आरती के बाद भगवान को भोग लगा के तो उसके बाद आप खा।
वो भी करते हैं, वो भी कर सकते, कभी भी लगा दीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, खाने से पहले लगा दीजिए भोग। <laughs> रात में लगा दीजिए चाहे कभी लगा दीजिए, ऊपर रख दीजिए। हम्म, और उसके बाद ऐसे भगवान को तो अमृत का ज्यादा आवश्यकता नहीं है, भगवान तो है ही है, हम ही को आवश्यकता है। ठीक है।
प्रभु जी दीप दान की टाइमिंग मतलब सुबह और शाम में?
सुबह कभी भी कर सकते बेटा, कभी भी कर सकते हैं, लेकिन अ, शाम को जैसे भक्तों के साथ में हर दिन का आदत पड़ जाएगा ना, तो वो भी बहुत अच्छा है। सुबह एक और चीज कर सकते हैं कि सुबह हर दिन आप अर्पित कर ही दीजिए एक दिया सुबह, फिर शाम को भी करें तो चलो, मान लो कभी शाम को मिस भी हुआ तो सुबह वाला तो हो गया है कम से कम। जो ब्रह्मचारी लोग हैं वो लोग सुबह ही कर लेते हैं, ये तो शाम को हम ऐसे बोल रहे हैं पर ब्रह्मचारी सुबह ही कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि उनको ट्रैवलिंग करना है, अलग अलग जगह प्रोग्राम्स में जाना है, तो फिर कैसे करेंगे, तो इसलिए वो ऐसा।
ठीक है प्रभु।
ठीक है।
Hare Krishna Prabhu ji.
ठीक। हाँ माता जी।
प्रभु जी पहले भोग लगा के फिर नहीं हम रख सकते चांदनी में?
अ, क्यों, आप क्यों ऐसा कह रहे हैं?
कई बार ये होता है ना कि भोग ही लगा देते हैं तो पहले ही जैसे बनी है तो वही पहले भोग लगा के फिर हम रख दे चांदनी तो भी वो आप।
कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, सुबह भी लगा सकते हैं, शाम रात में भी लगा सकते हैं। आपके खाने के लिए भोग जो है लगाना जो है, अ, जो है बहुत रहता है। वैसे तो भगवान का तो ऐसा कुछ नहीं है। <laughs> भगवान का तो ऐसा,
हाँ जी यही है ना, भगवान का ऐसा कुछ नहीं है तो पहले भगवान को भोग लगा के फिर चांदनी में रख सकते हैं, फिर तो वो अमृत आ ही जाएगा उसके अंदर।
हाँ अच्छा है।
भगवान का भोग, भगवान को भोग लग गया तो वैसे ही अमृत हो गया वो तो।
हाँ, वो हो गया। पर ठीक है, सुबह भी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं, सुबह भी लगा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं।
ठीक है प्रभु जी, एक बात और पूछनी थी जो अभी आपने अ, संकल्प में बताया प्रीति अर्थे देवेश और अ, दामोदर अ, मान क्या बोला था नया सा, तो इसका मीनिंग बता दीजिए।
हम्म। मया सह, दामोदर मया सह। तो इसको ये जो कार्तिकेहम करिष्यामि प्रातः स्नानम, तो आप ये, ये मैं इसलिए बस हमारा संकल्प के लिए थोड़ा ठीक रहता है, संकल्प अर्घ्य इत्यादि ये सब के लिए ठीक रहता है। हम्म। तो कार्तिकेय हम करिष्यामि, कार्तिक में मैं करने जा रहा हूँ प्रातः स्नान, हे जनार्दन प्रीति अर्थम, आपके प्रीति देवेश है ना, नहीं आ, आपकी प्रीति के लिए मैं ये, हे देवों के ईश्वर, मैं आपकी प्रीति के लिए ये जो कार्तिक का ये मैं करने जा रहा हूँ, प्रातः स्नान मैं करने जा रहा हूँ, आप मुझे ये शक्ति दीजिए कि मैं इसको कर पाऊँ और आपको प्रसन्न कर पाऊँ। हम्म, तो ये स्कंद पुराण में इसका वर्णन आ रहा है, नारद मुनि इसको कह रहे हैं, हाँ। <coughs> कार्तिकेय हम करिष्यामि प्रातः स्नानम, हे जनार्दन, हे दामोदर, हे देवेश, अ, Deveshwar, I am performing my early morning snan to please you and Devi Lakshmi. Uh, Devesh Damodar मया सह, अ, हाँ, बस इतना ही। और भी यहाँ पर मंत्र और भी बताए गए हैं, पर हमारे लिए इतना बहुत है। ठीक है। और
ओके प्रभु।
प्रीत्यर्थम तव देव दामोदर मयासा। और स्नान करने का भी मंत्र है, ये आपको इसमें ग्रुप्स में डाल देंगे, शेयर कर देंगे। तो आप जब स्नान करने लगते हैं तो दो बूंद ये डाल करके उसके बाद फिर ये मंत्र बोल सकते हैं। ध्यात्वाहम त्वाम च देवेश जलेस्मिन् स्नातुमुद्यतः तव प्रसादात् पापम मे दामोदर विनश्यतु। ये मंत्र है, याद याद भी कर सकते हैं आप, है ना, कि इसको मैं मंत्र स्नान करने के लिए करूंगा। ये सब हम जो करते हैं, इन सब से हमारा जो मन है वो इन सब चीजों में व्यस्त रह करके लगा रहता है और भगवान कृष्ण का स्मरण बढ़ाने में ये सहायक होते हैं। साथ में एक और दामोदर भगवान की प्रार्थना है, दामोदरम प्रपद्येहम श्री राधारमणम प्रभो प्रभावानस्य ततः प्रेष्ठ कार्तिक सेवितो भवेत्। ये भी एक मंत्र है जो कि दामोदर भगवान की प्रार्थना है। ठीक है, तो अभी इसको यहीं पर हम क्लोज करते हैं। आठ बजने वाले हैं।
प्रभु जी ये वाला मंत्र प्लीज ग्रुप में डाल देना आप, क्योंकि दो
Hare Krishna प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
सब ग्रुप में मैं डाल दूंगा, ग्रुप में डाल दूंगा सब, चिंता मत करो।
मंत्र।
तो सुनील प्रभु आप कुछ कहना चाहते हैं?
Hare Krishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम प्रभु जी।
दामोदर प्लस प्रभु जी बोलिए।
हाँ, तो हम लोग तो मैं तो पर्सनली जो है वो तीन मंत्र वो लिख के रखा था प्रभु जी, तो वो जो है सो तीनों हम पढ़ते हैं साथ में।
हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, पढ़ लीजिए, कोई बात नहीं।
जी जी, डेली प्रतिदिन जब स्नान करने जाते हैं तो तीनों ही मंत्र पढ़ते हैं। दामोदरम प्रपद्ये हम श्री राधारमणम परम प्रभावान तद श्रेष्ठ कार्तिक सेवितो भवेत्। दूसरा ये सेकंड कार्तिके हम करिष्यामि प्रातः स्नान जनार्दन प्रियर्थम तब देवेश दामोदरम मया स। और तीसरा ध्यात्वम त्वाम च देवेश जलेस्मिन् स्नातुम उद्यत तब प्रसादात् पापम मे दामोदर विनश्यतु। ये तीनों।
वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छा। हम्म, ठीक है, बहुत अच्छा प्रभु जी। प्रभु जी को याद हो गया, देखो ऐसा होना चाहिए। प्रभु जी आर्मी का जॉब करते हैं लेकिन सबसे गुड स्टूडेंट हैं प्रभु जी।
हरी बोल।
आप कृपा है प्रभु जी।
है सुनील प्रभु।
Hare Krishna प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
तो आजकल बिहार में वहाँ पोस्टिंग है प्रभु जी का। प्रभु जी कहाँ, परभनी में ना, परभनी में प्रभु जी कहाँ पर पोस्टिंग है?
Hare Krishna प्रभु जी, ये बरौनी एक जगह है यहाँ पर, बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में है प्रभु जी, बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट।
ठीक है, ठीक है, तो सब लोग प्रेरणा लीजिए।
जी।
हमारे सुनील प्रभु देखो <laughs> कितना अच्छे से करते हैं ना। नहीं, इनका ट्वेंटी फोर आवर्स जॉब होता है लेकिन कोई नियम इनका छूटता नहीं। हर दिन साधना कार्ड मुझे भेजते हैं और ये अब लगभग चार साल हो रहा है, पांच साल, हर दिन साधना कार्ड, एक भी दिन मिस ही नहीं हुआ। एक भी दिन, आप सोच सकते हैं, एक दिन भी इन्होंने मिस नहीं किया है। हर दिन का इनका साधना कार्ड है मेरे पास। तबीयत खराब हो चाहे कुछ भी हो, कैसा भी हो, पर Sunil Prabhu is very very sincere, very very sincere.
है ना Sunil Prabhu? Thank you so much Prabhu ji, आप बहुत इंस्पायरिंग हैं सब भक्तों के।
थैंक यू प्रभु जी, बस प्रयास करते हैं प्रभु जी
नहीं, वेरी गुड, वेरी गुड,
ताकि कोई शिकायत नहीं हो आपको।
ठीक है।
मैं प्रयास करता हूँ उस पर खड़ा उतरने का।
नहीं नहीं, बहुत अच्छा।
Hare Krishna प्रभु जी, धन्यवाद।
आई एम सो हैप्पी आपका इतना डेडिकेशन है प्रभु जी। वहाँ पे इतना आर्मी का सब कुछ चलता रहता है, वो सारा कुछ के बावजूद भी आप आर्मी के जैसी जॉब के बावजूद भी ऐसा करना is so is so tough, but you are so sincere. बहुत अच्छा। इससे पता चलता है कि जो करना चाहता है वो कर लेता है, बाकी सबको बहाने ही बहाने। <laughs> जो करना चाहता है ना वो कर लेता है, सब कुछ कर लेता
Thank you so much Prabhu ji. Hare Krishna Prabhu ji, दंडवत प्रणाम प्रभु जी।
है। Hare Krishna. ठीक है, तो अभी इसको यहीं पर हम क्लोज करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Hare Krishna. श्रील प्रभुपाद की जय, गौर भक्तवृंद की जय, निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। Hare Krishna. मैं सब भक्तों को अनम्यूट कर रहा हूँ और फिर इस मीटिंग को क्लोज कर रहा हूँ। Hare Krishna.
Hare Krishna प्रभु जी, धन्यवाद।